एक कहानी सा साल पुरानी ये है बीटियस का गाफ लाची पोलाला जहां पर क्यूट ब्यूटिफुल और लवली लवली आर्मी रहती है लेकिन पिछली रात किसी उलू के पठे ने आर्मी के लाल टेम तोड़के इस गाउं की बत्ति गुल कर दी तो आखिरकार कौन है वो बेव कुप अपराधी इन छे लोगों में से क्या वो शरारती बेबी मोची है या फिर नंदु नाई उफ होबी या फिर गाउं का सबसे स्मार्ट वेटर फोटोग्राफर यूंगी सेट धना लाल सिर्फ शकल से या फिर जे के दडान गेम की दुनिया का बाश्या और हमारे जासूस बने हैं वाल वाइड हैंसम जीनियस जिन चोटी चोटी उंगली की से दिखाता है काट के रख दूँगा पैसे की गर्मी दिखाएगा मुझे जेल में डलवा दूँगा इस सल्मारी में लाश है क्या खुच जाके देख ले लाश है या चुडैल ये बजमाश बच्चा किसका है पका घर से भाग क्या होगा मैं तेरा मडर की दूँगा अब पड़ मार मार के गाल लाल कर दूँगा तूने मडर किया है किसी पर भरुसा नहीं कर सकते हैं आरेम तू तो डोरी मोल लग रहे हैं पिछली होली पे पता नहीं किस चिमकांडी ने पका रंग लगा दिया था छूटा ही नहीं नहा तो लेता चार फिनाईल की बोतल वाशिंग मशिन सब यूज़ कर लिया कुछ नहीं हुआ पानी यूज़ कर लेता हाँ वो पानी बहु हो जाए जल रहे हैं तु मुझसे क्या करने आज आप सभी को उस प्रांधी को पकड़ना है जिसने दिन दहाडे आर्मी की 200 साल पुरानी लाल टेम फोड़ डाली और इस गाव की शांती भंग कर डाली तब तो मैं पैदा भी नहीं हुआ था पेट में था ये शांती कौन है तु घोड़ी चड़ गया और हमें शादी में बुलाया भी नहीं पूरे सासो सी बराती बुलाये थे बस इतनी गिंती आती है तुझे थोड़ी और गिंती सीख लेता तो हम भी आ जाते ना शादी में मुझे शादी करनी थी बरबादी नहीं तुम जैसे वी आइपी को जैसे कूटने भांते तुम से शादी कर लेती फिर तो मैं सिंगली मर जाता तो मर जाना फिर मैं दुलन से शादी कर लेता जल्दी पंडित बुलाओ बड़ा भाई मैं हो पहले मैं शादी करूँगा मंड़क प्याख लगा दूँगा इन ललो से शादी करन करता तो लंतो मुझे पसंद करती मेरी शादी गई भाण में मिस्ट्री सॉल्फ करो फातिल तुम्मे से कोई एक है ये लो तुम्हारे गुनाओं की फाइल तुम्हारे सारे करम कांड लिखे हो इसमें कौनसा गुनाओ मेरी गुल्फरेंट्स के लेटर होंगे ले लो परशादा ले लो ये लेटर है एक्जाम पेपर इतने कोशन अपने यूंगी बजाता सब की पंगी तो अपने से पंगाल लेना नहीं क्योंकि अपन मूपे बेजती करता है क्राइम, डाइवोस, भावी का फेर गल्फरेंट की जासूसी किसी भी मनूज जगह पे फोटो खिजवानी हो तो अपने से कॉंटक्ट करने से पहले 2000 का पिंक नोट अपने जेम में तयार रखना क्योंकि फ्री में मैं अपने बाप का भी काम नहीं करता हूँ हमारे सारे राजबता इस रैटर को मैं हूं नंदूनाई करता हूं सर के बालों की सफाई पहले मैं डॉक्टर था और मैंने 10 पेशिंट का उपरेशन किया है जो की सही सलामत भगवान को प्यारे हो गए यूंगी मेरा बश्पन का चड़ी बड़ी वाला यार है कॉंग्रेचिलेशन भाई हम दोस्त हैं डॉक्टर तो नहीं बन पाया लेकिन मुझे कैंचे चलानी आ गई फिर मैंने सोचा नाई बनू या दरजी पर सिलाई मेशिन बहुत महेंगी थी तो मैंने नहीं खरी दी और लोगों को टकला करना शुरू कर दिया मेरा कटोरा कटिंग वर्ल्ड में फेमस है तूने किसी का कान भी काट दिया था नहीं तो अपने जेके दडान गेम की दुनिया का बाश्चा ग्यारा मुलकों की पूलिस अपने पीछे पड़ी हुई है क्योंकि अपन गेम के नाम पे दो नमर का धंदा करता है पका ड्रक्स बेचता होगा तू नहीं अपन पबजी खेलता है इंडिया में पबजी बैन है ना दो नमर का धंदा अपन इस गेम में मर भी सकता है और किसी को भी मार सकता है मैं तो प्रो प्लेयर हूँ जीट जाओंगा मैं गाउं का वो इश्रारती बच्चा हूँ जो शकल से भोला और अंदर से बम का गोला है अप फट क्यों नहीं जाता गाउं के बच्चों से वसूली करके लॉली पॉप खाना मेरा रोज का काम है ये तो गुंडो वाली हरकते हैं सिर्फ गुंडा ने डकेत है लोगों की रातों की नीन दिल चैन सब चुराया इसने पड़ोसियों के घर में जहांक कर आंटियों की चुबली और लड़ाई देखने में मुझे बहुत मज़ा आता है ऐसो क्यों? क्योंकि उन आंटियों के बीच मैं नहीं लड़ाई लगाई थी मैं दिखता हूँ सूइट लिटल स्वामी टाइप का लेकिन हूँ हरामी टाइप का अच्छा तेरी वज़े से चार आंटिया बाल लोच लोच के लड़ रहे थी अब बाहर टकली बैठी हुई है ज्यादा मतबल सर फोड़ दूँगा मैं हूँ अंग्रेजों के जमाने का सेट धना लाल जिसके पाल इतना पैसा है कि अंबानी भी मुझसे लोन मांगता है इस गाउ की सारी जमीन, जादा अधीरे, जवारात, लड़की, बुड़े, बच्चे सभी पे मेरा कबजा है और अब मेरी शाते नजर जेके की गेम की दुकान पर है जिसे मैं खरीद के रहूंगा मैं नहीं भेचूंगा, मैं क्यों भेचूंगा लाल की आदमी, मैं खरीद के रहूंगा पापा बन जाओ मेरे ये टेड़ी बियर किसका छूट किया ले जाओ मैं शादियों में पार्ट ताइम वेटर का काम करता हूँ जिस भी शादी में जाता हूँ दो मिनट में लोग मुझे दखनार के निकाल देते हैं क्योंकि दुरन मुझे शादी करने के लिए मंड़क छोड़के भाग जाती है मैं करू दिल की चोरी दिल की चोरी इसमें मेरा क्या कसूर क्या करू ओ लेडिस मैं हूँ आदस से मजबूर कौन सा जादू करता है तु लड़कियों पे भाई मुझे में टैलेंट है जो तुझ भी नहीं है आज हमें उस कातिल को पकड़ना है जिसने आर्मी की लाल टेम फोड़ी है पक्का इस पागल डाक्टर ने लाल टेम फोड़ी होगी देखो हस भी कैसे रहे बिलकुल राबनों की तरह है इस डैरी में क्राइम की वारदात लिखनी है बच्ची की जान लोगे के इतना काम कराके जुने तू बच्चा है है मैं मर जावा लो पकड़ो अपनी इपनी डैरी देखूं तो क्या लिखा है मेरी डैरी में जल्दी पढ़ मेरी दिल की धड़कने बढ़ रहे चश्मा तो लगा लूँ ये क्या था ओ माई गड़ कुछ ने लिखा हुआ जूट मत बोल मुझे शक को रहे तुछ पे ले फिर देख ले लिखा है बुरी नजरवाले तेरा मुकाला आरें की शेकल तो उल्लू जैसी लग रही है मेरी क्या दोदास निगले हुए इस जोकर की तरह शकल तो मैच हो रही है ड्रॉइंग बड़ी खराब है तुम्हारी ये नाक से धुआ क्यों निकल रहा है तू बीडी पीटा है क्या तू चिन्ता मत कर इस उमर में गल्तिया हो जाती है तू बीडी नहीं सिक्रेट पिया कर सेट धन्ना लाल ये लो तुम्हारे पैसो का बटुआ पैसे निये इसमें खुद भर लेना ले बुढ़े तेरा डंडा अब ये क्या है तुझे क्या मैं बुढ़ा लगता हूँ ये लो बेबी मौची का लॉली पॉप वा बेट्टे मुझे लॉली पॉप क्यों नहीं दिया क्यूंकि तेरे दाफ में कीरे लग जाएंगे हैं ये लो तुम्हारा कैमरा समाल के तूट के तो तुमसे पैसे लेंगे ये शीशा रख लो जंगल में आग लगाने के काम डरे मेरे दुश्मन तुससे तो मैं एक चुटकी में लर्लू मुझे इस डोरी मून पे शक है तेरा शक्या भाड में तुम गरीब लोगों को तुगना लगान देना परेगा जुपकर मैं सस्ते अंग्रेज की अलाद ये फॉर्णिर की तरह इंग्रीज एक्सेंट मारना ब बहुत इज़त और बेश्टी देली एक दूसरे को अब चलो कातिल को ढूड़ना है चलो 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 जल्दी चलो ये गहां वाले बलग क्यों नहीं खरीद लेते अभी भी लाल टेम जलाते हैं शायद इन लोगों के पास पिजली नहीं होगी सब मेरे पी ते पीछे से एक लाग मारूगा ना, लायक नलायक सब निकल जाएगा, इतना गंदा घर कहम वाली पाई नहीं रखते क्या, कहीं से बद्बू भी आ रही है, ये दे चुहे की डेट बोडी, इसका पोस्मोर्टम करना पड़ेगा, ओए ये तु जिंदा है, योंगी, पेरा फ आप से स्कैन करेगा पेस कूप करीं का, वो, कल एक बिल्ली मुझे पंजा मार गई, उसी का खून है ये, क्या सबूत है कि तुम बेगुनेगार हो, लालतेम तोड़ती हुए भी तो ये चोट लग सकती है, पट्टी खोल के दिखाओ, जख हम गहरे हैं बिल्ली ने पंजा म नहीं है, तो मैं क्या करूँ, अब तुम मुझे पुरा यकीन हो गया है कि तू ही कातिल है, तू भाड में जा, तुझे जो समझना है समझ, हूँ, हे भगवान, हाई मम्मी, मुझे अन्देरे से डर लगता है, ए तुम सब गरेब लोग, तो मेरी बास सुनो, मुझे कुछ क हो है, इसलिए लाइट आ गई, भुड़े तेरी चिश्मे का नंबर बढ़ गया है, ठीक करा ले, अच्छा ऐसा क्या, कैसा मी रही, इसको तो जन्नेटर का भी निपता, ओए, ये वैक्यूम क्लीनर यहां क्या कर रहा है, हे ड्राय कहते हैं, इसे पढ़े लिके जाहिर, लं लड़ाई क्यों कर रहे हो, इसकी लॉली पाप तो मुझे भी खानी है, तो ले, खाले, नहीं, नहीं, तेरी जूठी लॉली पाप खाके दातने कीरे लग गए तो उन कीरों को पालेगा कौन, नंदुनाई, इधर आईए, अब क्या हो गया, आप मुझे अपने बारे में ड सच बोल रहे हो या जूठ, 99% सच बोल रहा हो तेरी कसम, तेरी गल्फेंट उससे मिलने नहीं आई तो वो कहा गई, कहीं उसका किसी और किसा चकर तो नहीं चल रहा है न, ये नहीं हो सकता, हैं, इस थाली के डंडे किसने लगा दिये, ओ तेरी, इस थाली के पीछे तो सब जल्दी दर आओ, ये लेटर किसका है बे नंदु नाई, अरे मेरे चाहने वालों की कमी नहीं है, किसी पैन का होगा पढ़ मत प्राइवेट है, लिखा है मैं तुम्हारे प्यार को मंटिप्लाइ करना चाहती हूँ, फाइंड यूर एक्स, अरे मेरे दिल का टुकड़ा अरे मेरे एक्स छोड़ के चली गई, यहां फाइंड एक्स क्यों लिखा है फिर, पता नहीं, शायद मिलना चाहती हो मुझसे, पिछली बार पीजा खा खा के मेरा बैंक बैलेंस खाली कर दिया, इस बार कुछ मांगा तो ठपकर मार दूँगा, ए मेरे एक्स का लव लेटर खुनी, मुझे तो पहले ही शक्ता तुझ पे, वरना एक नीले बाल वाला डोरी मोन की शकल का आदमी इतना हैंसम और स्मार्ट कैसे हो सकता है, हो सकता है, तुम्हारी एक्स गल्फ्रेंड इसकी गल्फ्रेंड हो, बंडा चलाक है, नहीं, यह लड़की का जूता क्या कर रह आपे हैं, यह मेरी परसनल लर्स के जूते हैं, बहु बेटे, घर वाली भी और बाहर वाली भी, बड़ा हरामियत, यह बीडी का बंडल इस बिल में किसने चुपा के रखा, हां, अरे, कितना गंदा है यह, लिखा है, मुझे ढूनने की कोशिश की तो मैं तुम्हें बरबा आदमी को, कितना कमाते हो, तेरी हाइट से तो जादा ही कमाता हूँ, मैं छे फुट का हूँ, मेरी बेजती नहीं करना, अच्छा, अमिता बच्चन से जादा लंब है,